Hello everyone, welcome again to learn with Ditiman. तो आज हम फिर से करने वाले हैं rajasthangk के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपके एग्जाम में आने की पूरी पूरी संभावना रहती है। तो यहाँ पर क्वेश्चन जो है उसके आंसर के साथ मैं आपको हर चीज़ जो है वो डिटेल में बताती जाऊंगी ताकि आप जहाँ से भी पढ़ाई कर रहे हैं आपके डाउट क्लियर हो सकें और जो भी चीज़ें आपको पता है वो रिवाइज हो सकें, जो नहीं पता है वो भी आप जान सकें। ठीक है, इसी तरीके से आगे जो है हम लोग सारे क्वेश्चन करने वाले हैं जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे। लास्ट वीडियो हमने 15 क्वेश्चन कर लिए थे और 15 कहें चाहे वो 30 क्वेश्चन के बराबर मैंने आपको करवा दिए थे, डिटेल में मैंने आपको हर चीज़ बताई थी। तो देखिए क्वेश्चन 16 है, किस चौहान शासक के काल में चौहान राज्य का सर्वाधिक विस्तार हुआ तथा उस काल को चौहानों का स्वर्णिम काल माना जाता है। ठीक है, ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि चौहानों का स्वर्णिम काल माना जाता है किसके शासनकाल में? विग्रहराज प्रथम, पृथ्वीराज तृतीय, विग्रहराज चतुर्थ या अजयराज। तो ये सभी चौहान शासक हैं, ये आप याद रखिए। ठीक है, अब यहाँ पर चौहानों का स्वर्णिम काल जो है वो माना जाता है किसके शासनकाल में, और ये लाइन कि चौहानों का स्वर्णिम काल इस शासक के काल में माना जाता है, ये हमें जो दिल्ली का शिवालिक शिलालेख है वहां से पता लगता है उस चौहान शासक के बारे में। तो ये मैंने आपको बता दिया इंपॉर्टेंट लाइन। ठीक है, तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो रहेगा विग्रहराज चतुर्थ। लास्ट वीडियो में भी हम इनके बारे में थोड़ा बात कर चुके थे कि इनका जो शासनकाल है वो ग्यारह सौ अट्ठावन से जो है वो तिरसठ तक रहा था और सबसे जो है शक्तिशाली शासक, शुरुआत के जो शक्तिशाली शासकों में माने जाते हैं चौहानों के, अजमेर के चौहानों में से। ठीक है, कवि थे ये और इसके साथ साथ विद्वान भी थे। इन्होंने जो है वो बीसलपुर कस्बा बसाया, बीसलपुर झील जो है वो टोंक में बनवाई थी। और मैंने आपको पहले ये भी बताया था कि अजमेर में जो है, अजमेर में इन्होंने जो है संस्कृत पाठशाला खुलवाई थी और उसमें कवि थे ये, विद्वान थे, तो अजमेर में जो संस्कृत पाठशाला खुलवाई थी उस पर इन्होंने हरकेली नाटक भी लिखा था, हरकेली नाटक लिखा था। एग्जाम में पूछा जा सकता है ये जो है संस्कृत भाषा में लिखा था, संस्कृत पाठशाला थी तो उस पर जो हरकेली नाटक लिखा वो भी संस्कृत भाषा में लिखा था। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, हरकेली नाटक जो है वो किससे संबंधित है? यहाँ पर जो भगवान शिव हैं और अर्जुन जो हैं उनके बीच में जो है युद्ध का वर्णन किया गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइनें मैंने आपको बताई हैं। अजय राज कौन है? तो अजय राज जिन्होंने जो है अजय मेरू दुर्ग का निर्माण करवाया था। बार बार अगर आप इन चीजों को बोलेंगे तो ये आपको याद रहेंगी। ठीक है, और यही अजय मेरू दुर्ग जो कि अजमेर का है, बाद में तारागढ़ नाम से प्रसिद्ध हुआ था। कहानी मैंने आपको बताई थी, एक तारागढ़ बूंदी में है और एक तारागढ़ कहाँ है? अजमेर में। तो अजमेर का जो तारागढ़ है उसका निर्माण करवाया था अजय राज ने। ठीक है, पृथ्वीराज तृतीय के बारे में मैंने आपको बताया, बहुत कम आयु के थे, जब ग्यारह वर्ष की, जब ये ग्यारह वर्ष की आयु के थे तभी जो है वो गद्दी पर बैठ गए थे। उपाधि इनकी राय पिथौरा थी, दल पंगुल थी, ठीक है। बहुत सारी जो लैंग्वेज थी उसको ये जानते थे, ठीक है। गुजरात में जन्म हुआ था, अजमेर में इनकी मृत्यु हुई थी। तो और इसके बाद ये जो है अजमेर के अंतिम शासक रहते हैं। इनका पुत्र जो होता है कौन होता है? गोविंद राज चौहान। तो वो यहाँ से जो है वो भागकर रणथंभौर में चौहानों वंशों की नीर नींव रखता है, ठीक है। तो पूछा जा सकता है रणथंभौर में चौहान वंश की नींव किसने रखी थी? तो पृथ्वीराज तृतीय का जो पुत्र था, क्या नाम था उसका? गोविंद राज। क्या नाम था उसका? गोविंद राज। तो ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। चलिए नेक्स्ट देखें क्वेश्चन 17, चौहानों की उत्पत्ति ऋषि वशिष्ठ द्वारा आबू पर्वत पर किए गए अग्निकुंड से हुई थी। इस मत के समर्थक कौन-कौन थे? लास्ट वीडियो में मैंने आपको बहुत अच्छे तरीके से अग्निकुंड के बारे में बताया। अब बताइए कि इस मत के समर्थक कौन-कौन थे? पृथ्वीराज रासो, मुहणोत नैन्सी, पृथ्वीराज रासो, पंडित गौरीशंकर, हीराचंद ओझा या दशरथ शर्मा, पृथ्वीराज रासो, कर्नल जेम्स टॉड और सूर्यमल मिश्रण, पृथ्वीराज रासो, मुहणोत नैन्सी और सूर्यमल मिश्रण। ठीक है, अब आपने अग्निकुंड मत पढ़ा हुआ है, बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है सभी ने, ठीक है। अब ये चार ऑप्शन देखकर जो है वो आप हो जाएंगे कंफ्यूज। वो बच्चा बिल्कुल कंफ्यूज नहीं रहता है जिसने बहुत अच्छे से जो है चीजों को समझा है। तो बताइए इसका जो सही आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? पढ़ाई ऐसी करनी चाहिए कि जो है ऑप्शन हमें देखने की जरूरत ही ना पड़े, हमें तो बस आसानी से याद वो चीज़ें पहले ही याद आ जाएं कि ऋषि वशिष्ठ ने आबू पर्वत पर जो यज्ञ किया तो जो अग्निकुंड में चार जो है महारथी या चार जो है शासक उन्होंने उत्पन्न किए थे, लास्ट जो है चौहान शासक थे, बहुत ही शक्तिशाली थे वो। तो ये जो मत है इसका समर्थक कौन-कौन करते हैं कि ये बिल्कुल सही बात है कि चौहानों की उत्पत्ति जो है वो कहाँ से हुई है? अग्निकुंड से हुई है, जो ऋषि वशिष्ठ ने आबू पर्वत पर किया था। इसका समर्थन कौन-कौन करते हैं? तो देखिए यहाँ पर बिल्कुल सटीक आंसर क्या रहेगा आपका कि एक तो पृथ्वीराज रासो ये समर्थन करता है, ठीक है, चंद्रवरदाई ने लिखा है इसको, याद रखिएगा, पृथ्वीराज चौहान के दरबारी कवि चंद्रवरदाई ने ये जो है पृथ्वीराज रासो ग्रंथ लिखा। दूसरा मुहणोत नैन्सी, मुहणोत नैन्सी जो है जिनको कहते हैं राजस्थान का अबुल फजल, ये याद रखिए, ठीक है। और जो मारवाड़ के जसवंत सिंह थे, मारवाड़ के जसवंत सिंह, इनके दरबारी कवि थे मुहणोत नैन्सी। तो ये भी बोलते हैं कि आबू पर्वत पर जो है ऋषि वशिष्ठ ने जो यज्ञ किया था तो उस अग्निकुंड से जो है चौहान उत्पन्न हुए। तीसरे हैं सूर्यमल मिश्रण। तो सूर्यमल मिश्रण जो है तो इनकी जो रचना है वंश भास्कर। तो कुछ भी आप पढ़ें तो ऐसे रिलेट करके पढ़ें, ठीक है, कि ये जो है इनकी इंपॉर्टेंट चीज क्या है, मुहणोत नैन्सी की इंपॉर्टेंट चीज क्या है, ये कौन थे, कहाँ के थे, इस तरीके से आप याद रखें, ठीक है।
नेक्स्ट देखें, राजा मानसिंह के दरबारी कवियों द्वारा लिखी गई निम्न पुस्तकों में कौन सा जोड़ा सुमेलित है? नर्तन निर्णय कृष्ण भट्ट का, पुंडरीक विट्ठल रामचंद्रोदय, राय मुरारी दास मानचरित्र और पुंडरीक विट्ठल रामचंद्रोदय या राय मुरारी दास मानचरित्र। तो क्या सही रहेगा यहाँ पर आंसर? राजा मानसिंह के दरबारी कवियों द्वारा लिखी गई निम्न पुस्तकों में कौन सा जोड़ा सुमेलित है? तो यहाँ पर जो है तीन जोड़े जो है वो गलत हैं, ठीक है। तो कौन सा सही रहेगा बताइए? तो देखिए यहाँ का जो आंसर है वो है कि राय मुरारी दास जो हैं इन्होंने, या फिर मुरारी दास, इस तरीके से भी जो है वो आपको देखा मिलेगा, ठीक है। राय मुरारी दास इन्होंने मानचरित्र लिखा और पुंडरीक विट्ठल जो है इनका है रामचंद्रोदय, ठीक है। तो ये आप ध्यान में रखिएगा। और राजा मानसिंह के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट लाइन जो है वो आप याद रख सकते हैं कि राजा मानसिंह बहुत कम उम्र में ही मुगल दरबार में चले गए थे, ठीक है। और अकबर जो है इन्होंने सबसे ज़्यादा, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ, अकबर ने सर्वाधिक सात हजार मनसब ये प्रदान किए थे, ठीक है, सात हजार मनसब प्रदान किए थे राजा मानसिंह को, ठीक है। इसके अलावा जो है अकबर ने ही राजा मानसिंह जो है इनको फरजंद, फरजंद की उपाधि दी थी। फरजंद का मतलब क्या होता है? बेटा, ठीक है, यानी वो है ना इसको बेटे की तरह जो है मानता था। तो फरजंद की उपाधि जो है किसने दी थी राजा मानसिंह को आमेर के? तो वह दी थी अकबर ने। ये भी आप याद रख रख सकते हैं, ठीक है। और इनके समय के दो मुगल शासक रहे हैं, अकबर भी रहा है और अकबर का बेटा जहांगीर भी रहा है, ठीक है। दो मुगल शासक के शासनकाल में रहे राजा मानसिंह, अकबर और उनका जो पुत्र था जहांगीर। और इसके अलावा बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन ये भी है कि जो पंद्रह सौ छिहत्तर का जो हल्दी घाटी का युद्ध होता है तो उस समय सबसे पहला जो अभियान अकबर जो है वो कई अभियान भेजता है। राजा मानसिंह जो है वो जाते हैं पंद्रह सौ छिहत्तर में। किसके पास जाते हैं? प्रताप के पास, कि चलो और अकबर की अधीनता स्वीकार कर लो। तो पहला जो अभियान है वो राजा मानसिंह के नेतृत्व में भेजा गया था। अलाउद्दीन व जालोर के सोनगरा चौहान कानड़ देव के मध्य संघर्ष का कारण किसने बताया कि अलाउद्दीन की पुत्री फिरोजा वीरमदेव से प्रेम करती थी और वीरमदेव उसे स्वीकार नहीं किया था, ठीक है। वीरमदेव कौन था? कानड़ देव के जो पुत्र थे उनका नाम था वीरमदेव। तो ये जो कथन है वो हमें किसमें मिलते हैं?
अमीर खुसरो, मुहणोत नैन्सी, पद्मनाभ या अलबरूनी। कौन ये कहता है कि अलाउद्दीन की पुत्री जो फिरोजा थी तो वह वीरमदेव से प्रेम करती थी और वीरमदेव जो है उसे स्वीकार नहीं करते हैं और इसी वजह से अलाउद्दीन खिलजी जो है वो जालोर पर आक्रमण करता है। और जालोर के शासक कौन थे उस वक्त? सोनगरा चौहान थे कानड़ देव। तो ये कौन कहते हैं? तो ये कहने वाले हैं मुहणोत नैन्सी। ठीक है, याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, हो सकता है आपके एग्जाम में आगे पूछ ली जाए। तो देखिए जो कानड़ देव हैं वो जालोर के चौहान शासक रहे हैं, बहुत ही प्रतापी शासक रहे हैं। ठीक है, और इनके समय का जो समकालीन शासक है वो हमने देख ही लिया है कि अलाउद्दीन खिलजी इनके समय के जो है समकालीन शासक हैं, याद रखिएगा। कानड़ देव का जो शासनकाल रहा है वो 1305 से लेकर 1311 ईस्वी तक का रहा है। ठीक है, और पूछ सकते हैं कि जालोर में जो है चौहान वंश की नींव जो है वो कौन रखते हैं? कानड़ देव से पहले के जो शासक हैं कौन? कीर्तिपाल चौहान। तो कीर्तिपाल चौहान जो हैं इनके द्वारा 1181 ईस्वी में जालोर में चौहान वंश की नींव रखी जाती है, ये याद रखें। ठीक है, और उसके बाद जो प्रतापी शासक रहते हैं वो रहते हैं कानड़ देव, बहुत प्रतापी शासक रहते हैं। ठीक है, तो आप ये सब चीजें याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, राजा मानसिंह की मृत्यु जहांगीर के दक्षिण में अहमदनगर अभियान के दौरान किस स्थान पर हुई? तो बिल्कुल फैक्चुअल क्वेश्चन है। बुरहानपुर, मानपुर नगर, कूच बिहार या एलिचपुर। ठीक है, राजा मानसिंह जो है आमेर के, इनकी मृत्यु जो है जहांगीर के दक्षिण में अहमदनगर अभियान के दौरान किस स्थान पर हुई थी? तो सोचिए इसका जो आंसर है वो क्या रहने वाला है। थोड़ा सा आप जो है वो सोचें, फिर मैं आपको इसका आंसर जो है बताने वाली हूँ। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा एलिचपुर। ठीक है, तो यहाँ पर दो प्रश्न जो हैं वो आपके बन रहे हैं, कौन-कौन से? एक तो राजा मानसिंह की मृत्यु कहाँ हुई, तो इसकी मृत्यु जो है वो एलिचपुर में हुई। ठीक है, और दूसरा क्वेश्चन क्या है कि राजा मानसिंह जो है अपने अंतिम समय में जो है जब अहमदनगर अभियान पर गए थे तो उनके साथ कौन सा मुगल सम्राट गया था, तो आप याद रखिएगा, तो उस समय मुगल बादशाह कौन था? जहांगीर। जोधपुर के निकट ओशिया में मंदिरों का निर्माण किसने करवाया? जोधपुर के निकट ओशिया में मंदिरों का निर्माण किसने करवाया? चौहानों द्वारा करवाया गया, कछवाहों द्वारा करवाया गया, प्रतिहारों द्वारा या राठौड़ों द्वारा? जोधपुर के निकट ओशिया के जो मंदिर हैं उनका निर्माण किसने करवाया?
तो राजस्थान artandculture में ये आपका क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है। आंसर है इसका प्रतिहारों द्वारा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखें। अजय राज चौहान अजमेर नगर बसाकर उसे अपनी राजधानी बनाते हैं। वह चांदी और तांबे के सिक्के चलाकर अपनी राजनीतिक प्रतिभा का परिचय दिया। ये सिक्के किस नाम से चलाए? श्री हर्ष, श्री अजय देव, श्री चौहान कुलभूषण या श्री वासुदेव? तो सोचिए इसका क्या आंसर रहेगा कि अजय राज चौहान ने जो सिक्के चलाए थे तो वो किस नाम से चलाए थे? तो देखिए इसका जो सही आंसर है वो है श्री अजय देव। अजय राज चौहान ने अजय देव जो है चांदी और तांबे के सिक्के चलाए थे और इस पर इनकी जो पत्नी थी उसका नाम था सोमल देवी। सोमल देवी इनका नाम जो है इन सिक्कों पर अंकित करवाया था। इंपॉर्टेंट लाइन है, ठीक है। नेक्स्ट देखें, प्रथम खिलजी सुल्तान जिसने रणथंभौर दुर्ग पर आक्रमण किया वह कौन था? जलालुद्दीन, शिहाबुद्दीन, मुबारक या अलाउद्दीन? तो क्वेश्चन देखने में ही बहुत आसान लग रहा है और जिन्होंने पढ़ा है वो तो फटाफट से इसका आंसर दे देंगे। तो सोचिए इसका जो सही आंसर रहेगा वो क्या रहने वाला है। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा जलालुद्दीन। कईयों ने जो है वो अलाउद्दीन खिलजी को लगाया होगा, ठीक है, लेकिन इसका आंसर क्या है? जलालुद्दीन। रणथंभौर दुर्ग पर सबसे पहले जलालुद्दीन जो है वो आक्रमण करता है और याद रखें दो बार आक्रमण किया गया था जलालुद्दीन के द्वारा। एक तो बारह सौ इक्यानवे में किया गया था तो ये तो सफल रहता है इसका, लेकिन दूसरी बार जो है वो बारह सौ बारह सौ इक्यानवे में किया और दूसरा बारह सौ बानवे में किया था, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये असफल रहता है और वापस चला जाता है। और उसके बाद जब वापस जाता है तो दिल्ली में इसका जो भतीजा होता है, दामाद जिसको कहते हैं, कहीं जो है वो आपको दामाद भी लिखा मिलेगा कि जलालुद्दीन का दामाद था अलाउद्दीन खिलजी, कहीं पर आपको जो है भतीजा भी मिलेगा। ये क्या करता है, जलालुद्दीन की हत्या कर देता है और गद्दी पर बैठ जाता है। अब जो है वो अलाउद्दीन खिलजी जो है यहाँ पर आक्रमण करता है। यहाँ पर पूछा है कि प्रथम खिलजी सुल्तान जिसने रणथंभौर दुर्ग पर आक्रमण किया, तो पहले किया जलालुद्दीन खिलजी ने बारह सौ इक्यानवे में, फिर बारह सौ बानवे में किया, उसके बाद जो है वो बारह सौ निन्यानवे में अलाउद्दीन खिलजी करता है, ठीक है, और उसके बाद तेरह सौ एक ईस्वी में करता है। रणथंभौर युद्ध होता है अलाउद्दीन खिलजी और हमीरदेव चौहान के बीच में। तो मैंने लास्ट वीडियो में ये चीज बता दी थी, राजपुताने का पहला शाका होता है तेरह सौ एक ईस्वी का रणथंभौर का शाका।
ठीक है, याद रखिएगा, एक तरफ कौन थे? हमीर देव चौहान, और दूसरी तरफ था अलाउद्दीन खिलजी। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि इस युद्ध में जो है अलाउद्दीन खिलजी के साथ में कौन था, ऑप्शन दे देते हैं कि उलूग खां और नुसरत खां, तो आप याद रखिएगा कि नुसरत खां इससे पहले ही जो है वो मारा जाता है और यहाँ पर जो है इसके साथ जो उलगू खां था वह साथ था। अब देखिए इतने सारे प्रश्न जो हैं वो आपके सारे डाउट को क्लियर कर देंगे। नेक्स्ट देखें, किस चौहान शासक ने अजमेर को सबसे पहले अपनी राजधानी बनाया था? तो इसका आंसर तो सभी जानते हैं, अजय राज, पृथ्वीराज द्वितीय, विग्रह राज और पृथ्वीराज प्रथम। अभी हमने हाल ही में जो है वो अजय मेरू दुर्ग के बारे में पढ़ा, अजय राज के बारे में पढ़ा, तो इसका आंसर क्या है? अजय राज। अजय राज ने ही सबसे पहले अजमेर को सबसे पहले अपनी राजधानी बनाया था। और सन जो है वो भी याद रख सकते हैं कि ट्रिपल वन और थ्री यानी 1113 ईस्वी में, ठीक है, अजमेर को सबसे पहले अपनी राजधानी बनाते हैं। और इन्होंने किसको हराया था? फिर अजमेर को अपनी राजधानी बनाया, तो इन्होंने मालवा के जो परमार थे उनको हराया था। याद रखेंगे, मालवा के परमार, ये छोटी छोटी चीजें आपके एग्जाम में पूछ ली जाएंगी, ठीक है। तो मालवा के परमारों को हराकर 1113 ईस्वी में अजमेर को अपनी राजधानी बनाते हैं। और उसके बाद में जो है वो अजय मेरू दुर्ग जो है, जिसको गढ़बीटली कहते हैं, राजस्थान का जिब्राल्टर भी कहते हैं, उसका निर्माण करवाते हैं अजय राज। नेक्स्ट देखें, अलाउद्दीन खिलजी ने किस दुर्ग को विजित कर उसका नाम जो है वो खेराबाद रखा? चित्तौड़गढ़, लोहागढ़, रणथंभौर या शिवाना दुर्ग। तो यहाँ पर मैंने जो है एक ट्रिक भी आपको बताई है जिससे कि आप याद रख सकते हो। तो सोचिए पहले तो आंसर कि इसका आंसर क्या रहेगा, ठीक है, फिर मैं आपको बताऊंगी इसका सही आंसर। तो देखिए यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो रहेगा शिवाना दुर्ग, ठीक है। शिवाना दुर्ग जो है इसका नाम क्या रखा था? खेराबाद रखा था। मैंने आपको ट्रिक बताई थी कि शिव से जो पंगा लेगा उसकी खैर नहीं, ठीक है, ऐसे आप याद रखिएगा। युद्ध आपको याद ही है कि शिवाना दुर्ग जो है यानी जालोर की कुंजी कहा जाता है शिवाना दुर्ग को। किसकी कुंजी है ये? जालोर की, ठीक है। जालोर के कानड़ देव चौहान याद आए होंगे आपको, तो उसी से संबंधित है। जालोर की कुंजी है शिवाना दुर्ग, ठीक है। और शिवाना दुर्ग का नाम जो है वो क्या रखा? खेराबाद। तो शिव से जो पंगा लेगा उसकी खैर नहीं, ऐसे आप याद रख सकते हो। तो सबसे पहले जो है वो शिवाना दुर्ग को अलाउद्दीन खिलजी जो है वो जीत जाता है और उसके बाद में जो है वो जालोर की तरफ आगे बढ़ता है, ठीक है। और उसके बाद 1311 ईस्वी में यहाँ जालौर पर आक्रमण करता है। यहाँ पर कौन थे? कानड़ देव थे, उनका पुत्र वीरम देव था, सेनापति था दहिया बीका, ठीक है। तो जो सेनापति दहिया बीका था उसकी वजह से ही जालौर पर जो है 1311 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी आक्रमण करता है। अब कोई ना कोई गद्दार होता है, उसी वजह से जो है दुर्ग में प्रवेश हो जाता है। जैसे रणथंभौर में रणमल और रतिपाल थे, इसी तरीके से जालौर में एक लालची था, वो कौन था? सेनापति दहिया बीका, ठीक है। और क्या होता है कि जब लालच दे दिया जाता है, अलाउद्दीन खिलजी जो है वो जालौर में प्रवेश कर जाता है और यहाँ पर जो है कानड़ देव वीरगति को प्राप्त हो जाते हैं। उनका बेटा जो है वह भी, इनकी जो आ, माता हैं कौन सी हैं? आशापुरा माता कुलदेवी, ठीक है। आशा जालौरों की जो कुलदेवी है वो कौन है? आशापुरा माता। तो इसके आगे ही जो है वो सुसाइड कर लेते हैं वीरमदेव। तो ये आप याद रखिएगा। शिवाना दुर्ग जो है इसका नाम खेराबाद रख देता है अलाउद्दीन खिलजी, और जालौर का जो नाम है वो क्या रख देता है? तो ये तो आसानी से याद रख सकते हो, जालौर जाल जलालाबाद, जलालाबाद, ठीक है। शिवाना का खेराबाद, जालौर का जलालाबाद। हल्दी घाटी के युद्ध को किस विद्वान ने खमनोर का युद्ध कहा? Colonel James Tod, Abul Fazl, Badayuni या गोपीनाथ शर्मा? अब याद तो सभी किए होते हैं, लेकिन जब ऑप्शन आते हैं जब ऐसा लगता है कि कर्नल जेम्स टॉड थे, अबुल फजल थे या बंदायूनी थे, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन में थोड़ी थोड़ी सी जो है वो ट्रिक लगाकर आप याद रखें। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? तो देखिए राइट आंसर है अबुल फजल। अबुल फजल क्या कहते हैं इसको? खमनोर का युद्ध कहते हैं, हल्दी घाटी के युद्ध को। वहीं पर बंदायूनी जो है वो क्या कहते हैं हल्दी घाटी के युद्ध को? गोगुंदा का युद्ध कहते हैं, गोगुंदा का युद्ध कहते हैं, ठीक है। तो राजसमंद में खमनोर और गोगुंदा के बीच में लड़ा गया था ये युद्ध, तो बंदायूनी क्या कहते हैं इसे? गोगुंदा का युद्ध कहते हैं, ठीक है। और इसके अलावा जो बंदायूनी है तो उनका जो है मुंतखब उत तवारिख, तो उसमें मिलता है कि हल्दी घाटी का युद्ध का जो है वो वर्णन इन्होंने किया, ठीक है। तो इस तरीके से जो है थोड़ी सी ट्रिक बनाए तो भी आप याद रख सकते हैं कि बंदा जो है वो गो हो गया, ऐसे आप याद रखें। कैसे भी जैसे आपको अच्छा लगता है वैसे आप याद रख सकते हैं, ठीक है। या अब्बू, अब्बू जो है खो गया, ऐसे आप याद रखें। ये तो ट्रिक जो है वो बनानी पड़ती है ताकि आप याद रख सकें। अब क्योंकि हल्दी घाटी से संबंधित तीन फैक्ट हैं आपके, एक तो अबुल फजल कहते हैं खमनोर का युद्ध, ठीक है, क्या कहते हैं? खमनोर का युद्ध। और बंदायूनी क्या कह रहे हैं? गोगुंदा का युद्ध। कर्नल जेम्स टॉड जो हैं ये भी कहते हैं, क्या कहते हैं ये? मेवाड़ की थर्मोपल्ली, थर्मोपल्ली। तो कैसे याद करना है ये भी याद रखें कि जैम जो है वो थम गया, जैम जो है वो जम गया के बदले आप याद रखें जैम थम गया और अब्बू खो गया, ठीक है, बंदा गो हो गया, ऐसे आप याद रखिए, ठीक है, जैसे भी आप याद रख पाए। इंपॉर्टेंट थी ये सभी चीजें। आमेर के शासक मानसिंह का जन्म कहाँ हुआ था? निजामाबाद, हैदराबाद, दौसा या मोजामाबाद? कहाँ हुआ था आमेर के शासक मानसिंह का जन्म? तो देखिए आंसर है मोजामाबाद। और ये मोजामाबाद कहाँ है? हो सकता है मोजामाबाद ना आए, पूछ लिया जाए कहाँ हुआ था, जयपुर में हुआ था, तो आप याद रखिएगा कि जयपुर में हुआ था 1550 ईस्वी में, ठीक है। बहुत कम उम्र में ही जो है अकबर की सेवा में ये चले गए थे। लगभग जो है वो बावन तिरपन वर्ष तक, बावन तिरपन वर्ष तक जो है ये मुगल सेवा में रहे थे, यानी मृत्यु पर्यंत रहे थे, ठीक है। पंद्रह सौ नवासी से लेकर जो है वो 1614 तक का इनका जो है वो शासन का समय माना जाता है। तो देखिए कितना ज्यादा टाइम जो है इन्होंने मुगल सेवा में निकाला। चौहान राजवंश का संस्थापक कौन था? अर्णोराज, वासुदेव, सोमदेव या पृथ्वीराज थर्ड? चौहान राजवंश का संस्थापक किसे माना जाता है? सोचिए इसका क्या आंसर रहने वाला है। तो देखिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर है वो है वासुदेव चौहान, ठीक है। पाँच सौ इक्यावन ईस्वी में चौहान वंश की नींव जो है ये रखते हैं। चौहान वंश के आदि पुरुष पूछे, निर्माता पूछे, तब भी आंसर यही होगा, ठीक है। बिजोलिया शिलालेख बताता है कि सांभर झील के जो निर्माता हैं वो भी यही हैं। बिजोलिया शिलालेख सबसे ज्यादा चौहानों की बात करता है, ठीक है। इन्होंने जो है पाँच सौ इक्यावन ईस्वी में चौहान वंश की नींव रखी थी और नागौर जो है अहिछत्रपुर इसको अपनी राजधानी बनाया था। याद रखिएगा सांभर में ही जो इनकी कुलदेवी हैं शाकंभरी माता, ठीक है। शासक याद रखें तो उनकी जो है जो कुल देवी हैं, कुल माता जो है उनको भी याद रखें। तो शाकंभरी माता का मंदिर जो है वो भी इन्होंने ही बनवाया था वासुदेव चौहान ने, ठीक है। पृथ्वीराज चौहान तृतीय का समकालीन चालुक्य शासक कौन था? भीमदेव प्रथम, जयचंद, परमर्दी देव, ठीक है, और भीमदेव द्वितीय, या फिर परमार शासक भी आप लिखते हैं यहाँ पर, परमार शासक। तो सोचिए इसमें से सही आंसर क्या रहेगा। पृथ्वीराज चौहान थर्ड के समकालीन चालुक्य शासक कौन था?
तो देखिए यहाँ पर जो सही आंसर है वो है भीमदेव सेकंड। तो इनसे संबंधित जो बात है वो क्या है कि ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में क्या होता है, नागौर का युद्ध होता है। नागौर का युद्ध होता है, ठीक है, किसके बीच में होता है? तो यहाँ पर चालुक्य शासक जो है वो भीम सिंह है और यहाँ पर जो है पृथ्वीराज थर्ड है, इनके बीच में होता है। विजयी कौन होता है? तो विजयी जो है वो पृथ्वीराज थर्ड ही होते हैं। यहाँ पर जो है पृथ्वीराज थर्ड और भीम सिंह के जो सेनापति है जगदेव, तो उनके बीच में जो है संधि हो जाती है, ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा। हमीर ने सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी के किस विद्रोही सेनापति को रणथंभौर दुर्ग में शरण दी थी? अमीर खां, मीर मोहम्मद शाह, मीर अला बंदे खां, मीर जुबेर खां। तो इसी वजह से जो है वो अलाउद्दीन खिलजी चिढ़ गया था हमीर देव चौहान से, ठीक है, और यहाँ पर आक्रमण करने की सोचता है रणथंभौर पर। तो यहाँ पर वो विद्रोही सेनापति कौन था जिसको शरण दी थी हमीर देव चौहान ने, और जब अलाउद्दीन खिलजी ने कहा कि जो ये गद्दार है इसको मुझे वापस दे दो, तो हमीर देव चौहान ने कहा कि मैं अपने शरणार्थी को, आए हुए शरणार्थी को जो है इस तरीके से दुश्मनों को नहीं सौंपता हूँ, ठीक है। तो इस वजह से अलाउद्दीन खिलजी चिढ़ जाता है और यहाँ पर आक्रमण करता है रणथंभौर पर। तो यहाँ पर जो आंसर है वो है मीर मोहम्मद शाह, ये आप ध्यान में रखिएगा। इस तरीके से आज हमने दोबारा से कुछ प्रश्न किए हैं, इनकी व्याख्या मैंने आप लोगों को बताई है और व्याख्या देने का जो है तरीका ये बहुत अच्छा होता है, जिससे कि बच्चे जो हैं वो चीज़ों को याद रख सकते हैं कि हाँ ये वाला क्वेश्चन हमसे पूछा गया था और इसके बारे में मैम ने ये बताया था, ठीक है। तो चीज़ें याद रख सको, इसीलिए जो है वो क्वेश्चन आंसर होते हैं। तो चलिए पढ़ते रहिए मज़े से, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जहां हम और भी नए क्वेश्चन करने वाले हैं, ठीक है। Thank you.